भागरबंधन के अंदर राज़द और कॉंग्रेस के बीच विवाद जो है वो लगतार बढ़ता जा रहा है बता देखी उप्षिनाओ को लेकर जिस तरीके से राज़द ने दोनों सीटों पर तारापूर और कोसेस्व अस्थान पर अपने उमिद्वारों का अयलान कर दिया इसको लेकर कॉंग्रेस पार्टी में खासा नराज़गी देखने को मिली क्योंकि एक सीट जो है कॉंग्रेस पार्टी की रही है बिते विधान सवा में और इस बार भी कॉंग्रेस पार्टी चाहते थी कि उन सीटों पर मेरा उमिद्वार इस बार रहे लेकि मैं आज़े कि इस पूरे परकरण में पप्पू यादो की इंट्री को लेकर कॉंग्रिस में इंट्री को लेकर लगतार बिते दिन से चर्चा हो रही है पप्पू यादो बड़ी होने के बाद यह चर्चा खुब और यह भीहार की जाजित में कि पप्पू यादो की इ करते हैं कि उनको नियाय मिला है और बाते चल रही है दिल्ली में मुझे आज सुबह में राष्टी कार्यारी अध्यक्स आदनी है अख्लाक अमद जी ने फून किया था उन्होंने कहा कि पपूजी मर्च करना चाहते हैं दिल्ली में आप कब तक करा रहे हम से पूछ रहे थे ह पर और बात हो रही है अगर वो आते हैं मर्च करते हैं तो फिर वह रही हो सकती हमारी कांगरेश की बढ़ेगी और जिस तरह से राजद के दो सीट पर चुनाव उमिदवार की घोशना कर दी बिना कांगरेश के स्रमती के तो निस्टर था आप पर पपुा लगाने से हमारी वो वो नहीं लेंगे अगर वो आते हैं और उनको चुनाओ लड़ने का मंसा है तारपुर्तु को कांग्रेस को कोई दिक्कत नहीं होना चीए लेकिन यह फैसला आधनी रहूल गांदी और आधनी शोनियां गांदी जी लेगा खाएं सवब से लुगों की कॉंहर्स पार्टी में इंट्री हो रही है जिन से राज़्य को हरगी राज़त को कंहिया कुमार के यपांग्रेस बंद् होगा और भी जितने लोग देश में बड़े बड़े नेता हैं वो कांगरेस में आएंगे उनका स्वागत है चुकि हम लोग मिलजुल के जो भारती जंदा पाटी जूट बोलने युकों को रोजगार देने का जूट बोल रही है चाहे राम के नाम पे राम मंदिर के नाम पे जंद को आगे बढ़ाने का कर प्रदेश अध्यक्ष रादेश करों ने कहा कि जो फैसला ले लिए हम ले लिए अब इसमें कुछ नहीं होने लगा सब्सक्राइब को समझ कर लिया गया यह वह आप क्या कह रहे हम तो दोनों सीट पर चुलाओं लड़ रहे हैं आप लड़ेगा त कर दो